एक गाय का डेयरी फार्म ज़्यादा अच्छा होता है या एक भैंस का डेयरी फार्म ज़्यादा अच्छा होता है? एक गाय के डेयरी फार्म को चलाने के क्या फ़ायदे और क्या नुकसान है और एक भैंस के डेयरी फार्म चलाने के क्या फ़ायदे और क्या नुकसान है? दोस्तों, अगर आप भी इस प्रश्न का उत्तर ढूंढ रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पे हैं। मैं अमनदीप सिंह आपका स्वागत करता हूं आपके फेवरेट यूट्यूब चैनल आपका पशु पे। आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है, इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरह से इंफॉर्मेशनल और नॉलेज वाले वीडियोस बनाते रहते हैं। आप हमारे चैनल पर जाकर शेड डिज़ाइन से रिलेटेड और बच्चे की देखभाल कैसे करें, इस तरह की वीडियोस हमारे चैनल से देख सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपको अपने फार्म के लिए अच्छी क्वालिटी के टेस्टेड, सर्टिफाइड और अच्छे दुधारू पशु चाहिए तो आप हमें नीचे लिखे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। हम ऑलरेडी इंडिया के बहुत से राज्यों में अब तक पशु भेज चुके हैं और अब भी अच्छी क्वालिटी के सर्टिफाइड और टेस्टेड पशु भेज रहे हैं। तो बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। दोस्तों, भारत में अगर कोई भी व्यक्ति डेयरी फार्म में एंटर होना चाहता है, डेयरी फार्म बिजनेस करना चाहता है, तो उसके माइंड में कुछ सवाल उठते हैं। उन सवालों में एक इम्पोर्टेंट सवाल ये भी होता है कि क्या उसको गाय के डेयरी फार्म की तरफ अपना ध्यान देना चाहिए या उसे भैंस के डेयरी फार्म की तरफ अपना ध्यान देना चाहिए। इसके अलावा कुछ किसान भाई जो कि गाय का डेयरी फार्म कर रहे हैं, उनका भी मन होता है कि इसके साथ साथ क्या वो भैंस का डेयरी फार्म कर सकते हैं। और कुछ किसान जो भैंस का डेयरी फार्म कर रहे हैं, उनका विचार होता है क्या इनके साथ वो गाय का डेयरी फार्म भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो के थ्रू मैं इन प्रश्नों का उत्तर दूंगा और कोशिश करूंगा कि आप एक डिसीज़न ले सकें इस वीडियो के बेसिस पे कि आपको गाय के डेयरी फार्म की तरफ ध्यान देना चाहिए या आपको भैंस के डेयरी फार्म की तरफ ध्यान देना चाहिए। दोस्तों, इस प्रश्न का उत्तर ढूंढने के लिए ऐसे सोर्स पे डिपेंड करना चाहिए जो कि अनबायस्ड हो, यानी कि बिना पक्षपात का हो। क्योंकि अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति से इस बारे में पूछेंगे जो कि गाय के बारे में ज़्यादा अच्छी जानकारी रखता है, तो वो आपको गाय का डेयरी फार्म करने के लिए प्रेरित करेगा। अगर आप ऐसे व्यक्ति से इस प्रश्न का उत्तर पूछेंगे जो कि भैंस के डेयरी फार्म में दिलचस्पी रखता है, तो वो आपको प्रेफर करेगा कि आप भैंस के डेयरी फार्म की तरफ जाएं। तो आपको एक ऐसा सोर्स ढूंढना बहुत ज़रूरी होता है जो कि बिना पक्षपात के आपको अनबायस तरीके से आपको बता सके कि गाय के डेयरी फार्म के क्या फ़ायदे और नुकसान है और भैंस के डेयरी फार्म करने के क्या फ़ायदे और नुकसान है। तो इस वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कुछ फैक्टर्स के थ्रू आपको बताने की कि गाय के डेयरी फार्म के क्या फ़ायदे और नुकसान है और भैंसों के डेयरी फार्म के क्या फ़ायदे और नुकसान है। तो इन फैक्टर्स के बेसिस पे आप अपनी डिसीज़न ले सकते हैं कि आपको गाय का डेयरी फार्म करना चाहिए या आपको भैंस का डेयरी फार्म करना चाहिए। तो अपना डिसीज़न सोचने से पहले आपको सबसे पहला जो फैक्टर पे ध्यान देना है वो ध्यान देना है मिल्क फैट। आपको इस चीज़ की जानकारी होनी चाहिए कि गाय से जो दूध निकलता है उसकी फ़ैट परसेंटेज कम होती है।
दोस्तों, इस पूरी वीडियो में अगर मैं गाय की बात कर रहा हूं तो मैं HF और jersey जैसी ब्रीड की ही बात कर रहा हूं, क्योंकि इन ब्रीड्स का ही जो है इस्तेमाल होता है ज़्यादातर डेयरी फार्म्स में। तो इस पूरी वीडियो में जहां भी कहीं मैं गाय पशुपालन के बारे में बात कर रहा हूं तो मैं HF और jersey जैसी ब्रीड के पशुपालन के बारे में ही बात कर रहा हूं। इसमें हमारी इंडियन ब्रीड्स शामिल नहीं है। दोस्तों, जो दूध उत्पादित होता है वो कुछ कंपोनेंट से मिलकर बनता है, जिसमें एक फ़ैट बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इस फैट की परसेंटेज अगर आप गाय का दूध देखें तो उस गाय के 1 लीटर दूध में जो है 3.5% के आसपास जो है फैट होता है, 3 से 3.5%। और वहीं अगर आप एक भैंस का दूध देखें तो भैंस के दूध में ये फैट परसेंटेज होती है 7 से 8% होती है। सबसे पहला फैक्टर तो आपको ये पता होना चाहिए कि दोनों के मिल्क में कितना फैट होता है। अब इसकी ज़रूरत कहाँ पड़ती है, ये है दोस्तों हमारा पॉइंट नंबर 2, जो कि है 1 लीटर पे मिलने वाला किसान को उस दूध का प्राइस। इस फैट पे ही डिपेंड करता है कि किसान को उसके दूध का क्या मूल्य मिलने वाला है। अगर तो दोस्तों बात करें एक गाय के दूध की, जैसा कि मैंने पहले ही बताया 3 से 3.5% के आसपास फैट होता है, तो जनरली किसान को उसके 1 लीटर दूध के लिए 25 से 30 रुपए के आसपास मिलता है। वहीं अगर भैंस का दूध है तो उसमें 7 से 8% फैट होने की वजह से उस भैंस के 1 लीटर दूध का मूल्य जो है किसान को लगभग 40 से 45 रुपए के आसपास मिल जाता है। पर ये डिसीज़न सिर्फ इन दो चीज़ों को देखकर नहीं लिया जा सकता दोस्तों। मैं आगे आपको बहुत से फैक्टर्स ऐसे बताऊंगा जो कि बहुत ज़रूरी है आपको जानने के लिए। अगर आप अभी तक के 2 पॉइंट्स देखें तो आपको शायद ऐसा लगेगा कि हमें भैंस के डेयरी फार्म की तरफ ही जाना चाहिए, क्योंकि भैंस के दूध की परसेंटेज जो है ज़्यादा है और उसके 1 लीटर के लिए दूध ज़्यादा मिल रहा है। पर अगर मैं आपको पॉइंट नंबर 3 बताऊं तो आप पॉइंट नंबर 3 में जो मैं डिस्कस करने वाला हूं वो है मिल्क कैपेसिटी। एक भैंस के दूध देने की क्षमता जो होती है वो गाय के दूध देने की क्षमता से बहुत कम होता है। अगर आप एक HF गाय की बात करें तो HF गाय 20 से 25 लीटर मिल्क प्रतिदिन आराम से दे देती है, और इसके अपोजिट अगर आप भैंस की बात करें तो 12 से 13 लीटर दूध के आसपास देती है और हद से ज़्यादा वो 15-16 लीटर तक पहुंच जाती है। तो अगर आप इस पॉइंट पे ध्यान देंगे तो आपको लगेगा कि शायद मुझे गाय के डेयरी फार्म की तरफ ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। पर फिर से मैं आपको बताना चाहूँगा, आपको सारे के सारे पॉइंट्स की तरफ ध्यान देना है, आपको सारे पॉइंट्स को एनालाइज करना है, सारे पॉइंट्स पर अब सोचना है और तभी एक डिसीज़न लेना है। ये तो अभी जस्ट मैंने आपको 3 ही पॉइंट बताए हैं। अब अगर मैं इन 3 पॉइंट से आपको एक कैलकुलेशन करके दिखाऊं तो मान लीजिए आपके पास एक गाय है जो कि जिसकी 20 लीटर कैपेसिटी है और एक भैंस है जिसकी कैपेसिटी है 15 लीटर। और ये समझ लीजिए कि एक पूरे लैक्टेशन पीरियड में, क्योंकि वो पूरा 20 का 20 लीटर दूध नहीं देगी और ना ही भैंस पूरे 15 का 15 लीटर दूध देगी, तो ये मान लीजिए कि एक एवरेज मिल्क जो है पूरे लैक्टेशन पीरियड में एक गाय ने जो 20 लीटर कैपेसिटी है उसने 15 लीटर की एवरेज जो है दिया, जो कि 75% बनता है उसकी कैपेसिटी का, यानी 20 का 75% 15 लीटर, जो कि हम मान रहे हैं कि डेली वो दूध दे रही है। इसके अपोजिट अगर भैंस का भी हम 75% ले लें उसकी कैपेसिटी जो कि 15 है उसका, तो कुछ 11.25 लीटर बनेगा। यानी कि एक गाय मान लीजिए वो प्रतिदिन पूरे साल भर 15 लीटर दूध दे रही है और एक भैंस जो है वो दूध दे रही है 11.25 लीटर। अब मैंने आपको जैसा बताया कि गाय के दूध का आपको 25 से 30 रुपया मूल्य मिलेगा और भैंस का जो आपको मिलेगा 40 से 45 रुपया मूल्य। तो मैं गाय के दूध की कैलकुलेशन के लिए 15 गुना 27 रुपये अगर कर दूँ, यानी 15 लीटर गुना 27 रुपये, तो एक दिन में एक HF गाय जो है आपको लगभग 405 रुपये का प्रोडक्शन दे रही है। उसी के अपोजिट अगर मैं भैंस का दूध देखूं तो उस भैंस के दूध के लिए मान लीजिए 40 रुपये आपको मिल रहे हैं और वो जो प्रतिदिन दूध दे रही है 11.25 लीटर दे रही है, तो इस हिसाब से जो है 450 रुपये का दूध जो है एक भैंस ने दिया। तो आपने इस कैलकुलेशन से देखा कि दोनों के फैट परसेंटेज बहुत ऊपर नीचे होने के बावजूद भी जो टोटल इनकम आपको पर डे they रही है वो बिल्कुल आसपास ही है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है एक गाय में और एक भैंस में अगर आप इस कैलकुलेशन को देखेंगे। और अगर आप इस कैलकुलेशन का बहुत ही स्ट्रिक्ट आंसर चाहते हैं, बहुत ही सटीक जवाब आप चाहते हैं, तो उसके लिए आप अपने शहर में जो भी आपको दूध का प्राइस मिलता है वो आप इस कैलकुलेशन में रख के और जो कैपेसिटी की आप गायें रख रहे हैं, जो कैपेसिटी की आप गायें रखना चाहते हैं, वो लीटरेज आप इस कैलकुलेशन में रख के आप ये पता लगा सकते हैं कि आपको गाय पाल के ज़्यादा इनकम होने वाली है या फिर आपको भैंस पाल के ज़्यादा इनकम होने वाली है। इसके अलावा दोस्तों चौथा पॉइंट होता है परचेज कॉस्ट, यानी कि गाय या भैंस को खरीदने की लागत। तो एक गाय की अगर मैं बात करूं दोस्तों, एक HF गाय जो कि तकरीबन 20 लीटर कैपेसिटी की है वो तकरीबन 60 से 70 हज़ार रुपये की आती है। वहीं एक 15 लीटर की भैंस जो है तकरीबन 90 हज़ार से 1 लाख रुपए के आसपास तक आती है। तो जो लोग इनिशियली एक बजट के साथ आना चाहते हैं उन लोगों के लिए ये फैक्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ध्यान में रखना कि वो अपने बजट में अगर गाय का फार्म डालना चाहते हैं तो कितनी गायें रख सकते हैं और अगर भैंस का फार्म डालना चाहते हैं तो कितनी भैंस रख सकते हैं। पांचवा फैक्टर जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो दोस्तों होता है रोगों का फैलाव। भैंसों में दोस्तों देखा जाता है कि भैंसों में बहुत ही कम रोग फैलते हैं। अगर आप गायों की बात करें तो आप देखेंगे पिछले कुछ सालों में जो भी डिजीज़ आई है जैसे कि FMD, ये लंपी डिजीज़, ये सब गायों में ज़्यादा फैलती है और भैंसों में बहुत ही कम या नाम मात्र के रोग फैलते हैं। तो आपको जो मेडिकल एक्सपेंस है वो गाय पे ज़्यादा लगेगा और आपका भैंसों पे बहुत ही कम मेडिकल एक्सपेंस लगता है। छठा फैक्टर जिसकी तरफ मैं आप लोगों को चाहता हूं कि आप लोग सोचें वो है प्रेगनेंसी पीरियड। एक गाय का प्रेगनेंसी पीरियड दोस्तों लगभग 9 महीने का होता है और वहीं एक भैंस का प्रेगनेंसी पीरियड तकरीबन 10 से 10.5 मंथ का होता है। अब इसका आपके डिसीजन पर क्या असर पड़ने वाला है वो बिल्कुल सीधा सीधा असर है दोस्तों। आपको जो है भैंस के केस में थोड़ा लंबा इंतज़ार करना पड़ेगा उसके प्रोडक्टिव होने का, यानी कि वो कब दूध दे और कब आप उससे अपनी अर्निंग स्टार्ट करें, उसके लिए आपको गाय के कंपैरिजन में थोड़ा सा ज़्यादा वेट करना पड़ेगा। इसी से मिलता जुलता है हमारा सातवां फैक्टर जो कि है उसका पहला बच्चा देने के लिए प्रिपेयर होना।
एक गाय को पहला बच्चा देने के लिए दोस्तों लगभग 24 महीने लगते हैं, यानी कि दूसरे शब्दों में कहूँ तो लगभग 2 साल के आसपास जो है गाय अपना पहला बच्चा दे देती है, यानी वो प्रोडक्टिव जो हो जाती है। दूसरी तरफ हम भैंस की बात करें तो एक भैंस को पहला बच्चा देने में तकरीबन 3 से 3.5 साल का वक्त लगता है। तो अगर आप भैंसें पाल रहे हैं या भैंसों का बिजनेस करने वाले हैं तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए कि थोड़ा लंबा समय आपको लग सकता है दूध बेच के अर्निंग करने में, अगर आप शुरू से ही बछड़ी को पाल रहे हैं तो। आठवां पॉइंट दोस्तों जिसकी तरफ मैं आप लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ वो है इनकी डाइट पर होने वाले एक्सपेंसेस। दोस्तों मेरी नज़र में एक गाय और भैंस को डाइट दी जाती है उसको अगर हम आमतौर पर देखें तो लगभग बराबर ही जो है, यानी कि 250 से 300 रुपये के आसपास का खर्चा जो है एक गाय और एक भैंस पे आता है। नौवां फैक्टर जो आपको ध्यान में रखना चाहिए दोस्तों, गाय में जो है रिपीटर इश्यूज बहुत होते हैं। अगर आपको रिपीटर इश्यूज पता हो तो गाय के प्रेग्नेंट होने की जो क्षमता होती है या प्रेग्नेंट होने की जो फ्रीक्वेंसी होती है गाय में भैंसों के कंपैरिजन में कम होती है, यानी भैंसों में जो है उनके प्रेग्नेंट ना होने की प्रॉब्लम्स बहुत कम होती है और गायों में कंपैरेटिवली थोड़ी सी ज़्यादा होती है। 10वां पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है दोस्तों वो आपको रखना है अनप्रोडक्टिव दूध नहीं दे रही या वो अनप्रोडक्टिव है या फिर मेल बछड़े जो होते हैं, एक किसान के लिए उनको पालना बहुत ही मुश्किल होता है। हर एक अनप्रोडक्टिव गाय या मेल बछड़ा एक किसान की जेब पर एक भारी खर्चा होता है, तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि वो मेल बछड़ों और उन अनप्रोडक्टिव पशुओं का क्या कर रहा है। तो भारत जैसी कंट्री में अनप्रोडक्टिव गायों और मेल बछड़ों को मीट या फिर चमड़े के लिए बेचना समस्या भरा होता है, क्योंकि इससे बहुत से लोगों की धार्मिक भावनाएं जुड़ी होती है। वहीं अगर आप भैंस की बात करें तो अगर कोई अनप्रोडक्टिव भैंस आपके पास है या मेल बछड़ा आपके पास है जो कि आपके लिए प्रोडक्टिव नहीं है, तो आप उसको आसानी से चमड़े के लिए या मीट के लिए बेच सकते हैं। और अगर ज़रूरत पड़े तो दोस्तों इन मेल काफ को आप बुल की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। अगला फैक्टर अगर आप ध्यान दें तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक गाय के लिए थोड़े कम स्पेस की ज़रूरत होती है और भैंस के लिए थोड़े ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत होती है। अगर आप नज़र मारें अपने आसपास के डेयरी फार्म्स में तो आप देखेंगे कि अगर किसी ने भैंस पाली है तो उनके बीच थोड़ा डिस्टेंस ज़्यादा रखा जाता है, क्योंकि भैंसों में जो होती है आपस में लड़ने की प्रवृत्ति ज़्यादा होती है। उनके जो है सींग जो है इस तरीके के होते हैं कि उन सींगों के थ्रू वो एक दूसरे पर प्रहार करते हैं और एक दूसरे को नुकसान पहुंचा सकती है। और इन सींगों को काटा भी नहीं जा सकता दोस्तों, क्योंकि सींगों से ही भैंसों की ब्यूटी होती है। अगर इनके सींग अगर आप काट देते हैं तो आपको इसको बेचने के बदले बहुत ही कम मूल्य मिलता है। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए भैंसों को जो है थोड़ा दूर दूर डिस्टेंस पे बांधा जाता है। अगर आप एक स्पेस में मान लीजिए कहीं 10 भैंसें बांध के बैठे हैं तो उस स्पेस में ये मान लीजिए आप तकरीबन 20 गायें जो है बांध सकते हैं।
दोस्तों इस वीडियो में जो मैं बात कर रहा हूँ उस एरिया की बात कर रहा हूँ जहाँ पे कि पशु बांधे जाते हैं। अगर आप खुले स्पेस की बात करें तो ऑब्वियसली गाय के केस में जो है ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत होती है और भैंस के केस में कम स्पेस की ज़रूरत होती है।
अगला फैक्टर जो आपको ध्यान देना है वो होता है एक्सटेंसिव लेबर एफर्ट, यानी कि लेबर की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है एक भैंस के डेयरी फार्म को चलाने के लिए, क्योंकि आप जानते हैं कि भैंसों को जो है नहलाना धुलाना पड़ता है, राइट, और आप उनको एक जगह पर खुला भी नहीं छोड़ सकते, जैसा कि मैंने पिछले पॉइंट में बताया कि आप उन्हें खुला नहीं छोड़ सकते, तो उन्हें नहलाने धुलाने के लिए लेबर एफर्ट जो है बहुत लगता है। आपका मान लीजिए पानी का हौद कहीं दूसरी साइड है तो आप उसको पानी के हौद तक लेकर जाएंगे, फिर पानी पिला कर लाएंगे, या फिर आप एक तालाब में उन्हें नहलाते हैं तो आपको तालाब तक लेके जाना और फिर वापस लाना, तो इस प्रक्रिया में बहुत ही हार्ड जो है लेबर वर्क लगता है। वहीं अगर आप काऊ की बात करें तो काऊ के लिए आपको ये सब कुछ करना ज़रूरी नहीं है। आप Cows को जो है आमतौर पर खुला भी छोड़ देते हैं एक बाउंड्री करके, जिसमें काऊ आराम से बैठ सकती है और अपने हौद से जो है अपना पानी पी सकती है। ब्रीडिंग इम्प्रूवमेंट, यानी कि अगर आपको दोस्तों ब्रीडिंग पे काम करना हो तो आपको गाय को ही प्रेफरेंस देनी चाहिए, क्योंकि देखा जाता है कि भैंसों को ब्रीडिंग के लिए यूज़ नहीं किया जाता, क्योंकि अगली जनरेशन को तैयार होने में जो है बहुत ही कम गुणसूत्र जो है बच्चे तक पहुंच पाते हैं भैंस के केस में। वहीं अगर आप गाय की बात करें तो गाय में एक अच्छी ब्रीड अगली जनरेशन से अगली जनरेशन में बनना बहुत ही तेज़ होता है एक भैंस के कंपैरिजन में। 14वां फैक्टर जो आपको ध्यान देना है दोस्तों वो ये होता है कि गाय जो है आसानी से मिल्किंग मशीन्स पे आ जाती है, बट भैंसें जो होती है बहुत ही कम मिल्किंग मशीन्स पे आती है। आप ये चीज़ अपने नियर बाय डेयरी फार्म से भी देख सकते हैं कि गायों की जो है मिल्किंग बहुत ही ज़्यादा मिल्किंग मशीन से भी की जाती है, बट भैंसों के केस में बहुत कम होता है। और 15वां जो है दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर वो है आपका खुद का एक्सपीरियंस। दोस्तों अगर आपके घर में किसी ने भी गायें पाली है या आपके दादाजी या आपके पिताजी ने गायें पाली है, आपके घर में किसी ने भी गायें पाली है, तो उनके पास गायों को पालने का अच्छा एक्सपीरियंस होता है, तो आप उस एक्सपीरियंस से बहुत ही अच्छा सीख सकते हैं, उनसे बात करके समझ सकते हैं कि क्या फ़ायदे और क्या नुकसान होते हैं गायों को पालने के। और उसी तरह अगर आपने भैंसों पर काम किया हुआ है पहले, या आपके घर में आपने एक दो भैंस भी पाल रखी है, तो उस एक्सपीरियंस से आपको बहुत समझने को मिलता है कि आपको क्या भैंसों की तरफ ही ध्यान देना चाहिए या फिर आपको गायों की तरफ ध्यान देना चाहिए। या आप उन किसानों से भी मिल सकते हैं जिन्होंने इन पशुओं को पाल रखा है और उनसे उनकी राय भी जान सकते हैं कि उन्हें उनके द्वारा पाले गए पशुपालन में क्या फ़ायदे और क्या नुकसान मिले, किस तरह की समस्याएं उन्हें फेस करनी पड़ी। बट दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं इस वीडियो में मैक्सिमम पॉइंट जो है वो कवर कर चुका हूँ और बिल्कुल अनबायस तरीके से मैंने आपको बताया है कि गायों को पालने के क्या फ़ायदे और क्या नुकसान हो सकते हैं और भैंसों को पालने के क्या फ़ायदे और क्या नुकसान हो सकते हैं, गायों को पालने में क्या चैलेंजेस आ सकते हैं और भैंसों को पालने में क्या चैलेंजेस आ सकती है। ये चीज़ें मैंने बिल्कुल अनबायस तरीके से आपको इस वीडियो में बताया है।
आपको करना क्या है, जितने भी पॉइंट्स दोस्तों मैंने आपको बताया है एक डायरी में लिखिए, हो सकता है तो इन सभी पॉइंट्स के स्क्रीनशॉट लीजिए और अपने फ़ोन में सेव रखिए। इन सभी पॉइंट्स पर ध्यान दीजिए, इन सभी पॉइंट्स को एनालाइज कीजिए अच्छे तरीके से और हर एक पॉइंट पे अपने आप को रखकर सोचिए कि आपको जो है गायों की तरफ जाना चाहिए या फिर भैंस की तरफ जाना चाहिए। इन सभी पॉइंट्स को देखने के बाद ही आप डिसीज़न लीजिए।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, आपको ये इन्फॉर्मेशन और नॉलेज पसंद आई है, और अगर आप चाहते हैं कि इस तरह की इन्फॉर्मेशन और नॉलेज वाली वीडियोस हम बनाते रहें और ऐसी वीडियोस और भी ज़रूरतमंद किसानों तक पहुंच सके, तो आप प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि और भी ज़रूरतमंद किसानों तक ऐसी वीडियोज़ पहुँच सके। और आपको अगर अपने डेयरी फार्म के लिए अच्छे क्वालिटी के दुधारू पशु चाहिए जो कि सर्टिफाइड हो, टेस्टेड हो, तो आप हमें नीचे लिखे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आप हमारे चैनल पर जाकर हमारे कस्टमर्स के टेस्टिमोनियल्स भी देख सकते हैं कि उन्होंने हमसे जो पशु लिए वो कैसे निकले, उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा। आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर हमारी प्लेलिस्ट जो कि टेस्टिमोनियल के नाम से, आप उस पर जाके हमारी सभी वीडियो देख सकते हैं। बाकी मैं अमनदीप सिंह आपसे मिलूंगा अगले एपिसोड में कुछ और इन्फॉर्मेशन और नॉलेज लेकर। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।